नमस्कार। इस वीडियो के माध्यम से मैं हमारे देशवासियों से ये अपील करना चाहती हूँ कि 22 मार्च का दिन जनता कर्फ्यू के रूप में रखा गया है। आप सभी लोग इसे सफल बनाइए और अपने घर वालों के साथ आप घर में ही रुकिए। अपनी सुरक्षा हमारे खुद के हाथों में है। तो जब हम जानते हैं कि ये वायरस और साइंटिस्ट अब इसको बात को खुलकर कह रहे हैं कि 12 से 9 घंटे ये वायरस जो है, ये जीवित रहता है। तो एक दिन अगर हम घर में रुक जाएँगे तो इसमें क्या बुराई है? मान लीजिए अगर 24 घंटे भी ये वायरस जीवित रहता है तो हमें ये चेन ब्रेक करनी है और इस चेन ब्रेक करने से देशवासियों को इसी का फ़ायदा होगा, हज़ारों करोड़ों की जान बच सकती है। हमें कौन सा कोई बॉर्डर पर लड़ने के लिए बोला गया है? हमें सिर्फ़ घर में रहने के लिए बोला गया है। इससे अच्छी देशभक्ति मुझे नहीं लगता कुछ और हो सकती है। देश को बचाना है, कोरोना से बचाना है। मैं अपने सभी देशवासियों से एक बार फिर से अपील करती हूँ कि आप 22 मार्च के दिन अपने परिवार के साथ सुरक्षित अपने घर में रहिए और इस कोरोना से बचने का सबसे बड़ा उपाय यही है। Thank you.